अगर आपके मन में कहीं भी यूट्यूब चैनल ओपन करने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होगा, क्योंकि यूट्यूब वीडियो के लिए सबसे पहले चाहिए आपको वीडियो एडिटर एप्लीकेशन, जो कि इस वीडियो एडिटर एडिटर एप्लीकेशन से आप वीडियो बना सकते हैं और वीडियो के वीडियो में सारे इफेक्ट वगैरह दे सकते हैं। तो आज मैं kinemaster के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। kinemaster एक ऐसा एप्लीकेशन है जो कि आप वीडियो को हर एक तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं और सारे चीज़ उसमें ऐड कर सकते हैं, लेयर वगैरह सारा वीडियो मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूं। ट्यूटोरियल स्टेप बाय स्टेप में दिखाऊंगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ शंका हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें। और इस kinemaster के बारे में मैं आज यहाँ पर इस वीडियो में जितना भी हो सके बताऊंगा और जो बचा हुआ है अगले वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ।
दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये kinemaster का होम स्क्रीन है और मैंने पहले से डाउनलोड कर चुक कर लिया था, इसके लिए यहाँ पर आपको ऐसा दिख रहा है। आपको kinemaster चाहिए तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं अपना डिस्क्रिप्शन में लिंक दे चुका हूँ और वहाँ पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको अगर प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है तो आप इस तरीके से, जैसे मैं वीडियो को मैं दिखा रहा हूँ साइड में, तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद ऐसा आपको होम पेज दिखेगा और यहाँ पर से आपको जो रेड थ्री बटन है, इस बटन के ज़रिए आप वीडियो एडिट करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो बेसिक टिप्स बताने वाला हूं दोस्तों। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, नहीं तो आपको पूरा समझ में नहीं आएगा। इस वीडियो को अगर एक, एक बार आप देख लिया, आपके दिमाग में अगर पूरा चीज़ बैठ गया तो आप कभी भूलेंगे नहीं। ये वीडियो कुछ खास होने वाला है तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बीच वाले थोड़ा बड़ा जो प्लस का निशान है यहाँ पर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद आपको पूछेगा रेशियो क्या है। तो रेशियो मतलब sixteen is to nine, nine is to sixteen और वन इस टू वन है। सबसे पहले आज हम बात करेंगे सिक्सटीन इस टू नाइन का, क्योंकि यही यूट्यूब पर सपोर्ट करता है। और यूट्यूब हो या लैपटॉप हो या कंप्यूटर, आपको फुल स्क्रीन पे इसी में दिखेगा। तो हम सिक्सटीन इस टू नाइन पे जाएंगे और आपको कभी भी वीडियो एडिट करना है तो सिक्सटीन इस टू नाइन पे आप क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का ब्लैंक एक ऑप्शन आएगा। यहाँ पर से आपको होगा, यहाँ पर सबसे राइट साइड में ऊपर दिख रहा है आपको मीडिया का बटन। हम यहाँ पे मीडिया मतलब आपका जो गैलरी वगैरह है फाइल का, तो वो खुलेगा। तो यहाँ पर से हम ओपन कर लेते हैं इसको, तो आपका पूरा जो वीडियो है, वीडियोस, फोटोज़ यहाँ पे सारा आपको दिखाई देगा। तो इसमें से आपने जहाँ पर भी रखे हैं, आपने जो फोल्डर रखा है उस फोल्डर को आप आप टच कर दीजिए तो आपका फोल्डर खुलेगा। और फोल्डर खुलने के बाद ये मैंने आपके लिए एक फोल्डर बनाया था, तो इस फोल्डर में मैं जाता हूँ। तो आज मैं अपना ही वीडियो आपको दिखाऊंगा कि मैं एडिट कैसे करता हूं और बेसिक आपको टिप्स यहाँ पे बताने वाला हूं। तो सबसे शुरू वाला मैं इस वीडियो को टच करता हूं। टच करते ही आपका वीडियो यहाँ पे सामने आ जाएगा। वीडियो के लास्ट में आपको बटन दिखेगा, तो आपको फर्स्ट करने के लिए सबसे नीचे आप देख सकते हैं लेफ्ट और राइट का ऑप्शन है, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं लेफ्ट राइट। तो आपको अगर बीच में जाना है तो यहाँ पे आपका उंगली के सहारे आप इधर उधर खींच सकते हैं। तो ये था वीडियो का मतलब एक्सपोर्ट करना। और एक्सपोर्ट करने के बाद आपको इस वीडियो के आप अभी तो ये सारा वीडियो नहीं चाहिए तो हम इसको हटा देते हैं। तो ये वीडियो मेरे सामने आ गया। तो वीडियो में चला के देख लेता हूँ क्या है इसमें। देखिए मैं थोड़ी देर बाद में बात कर रहा हूँ तो थोड़ी देर मैंने चुप रहा, उसके बाद में मैं बात करना चालू किया। तो इसमें मैं बताऊंगा आपको सारा चीज़ जो जैसे कैसे कट करना है और कैसे आपको जोड़ना है इस तरीके से। सबसे हम पहले हम ये कैंची वाले निशान पर बात करेंगे। ये कैंची का निशान वो है जो आपको वीडियो, जो अनवांटेड वीडियो है उसको नहीं चाहिए। जैसे कि आप बीच में अटक जाते हैं या बीच में रुक जाते हैं, उस चीज़ उस पार्ट को हटाने के लिए हम इस कैंची पर जाएंगे और इस कैंची से काटेंगे। देखिए देख सकते हैं आपको यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पे जहाँ से मैंने शुरू किया उससे थोड़ा सा पहले आपको आ, यहाँ पर से यहाँ पर रख देता हूँ मैं कर्सर अपना और मैं यहाँ पर कैंची पे जाता हूँ और जो हमें नहीं चाहिए पार्ट सबसे ऊपर वाला trim to left of play head, यानी कि हमको वाइट वाला जो ऑप्शन है वो हटाना है। देखिए यहाँ पर पूरा क्लियरली बताया है, कैंची का निशान है और जो और नीचे है सेकंड नंबर पे ये वाला है जो राइट साइड का हटाना है, ये लेफ्ट साइड का हटाना है। तो हम ये लेफ्ट साइड का हटाएंगे। देखिए ऐसे करते ही मेरा जो बाकी का वीडियो है हट गया है। अभी मैं शुरू से स्टार्ट कर चुका हूँ। तो वीडियो में आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको करना है। और ये कैंची का निशान पर आप जाएंगे तो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑडियो भी है। ये एक्सट्रैक्ट ऑडियो क्या है आपको बताऊंगा मैं इस वीडियो में। जो भी मैंने लैंग्वेज, जो भी मैंने आवाज़, जो भी मैंने ऑडियो दिया है, जिससे भी कि मैं बात कर रहा हूँ, इस ऑडियो को हम यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, यानी कि हम ऑडियो को अलग से एक एम पी थ्री बना सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये ऑडियो को हम दूसरे फाइल में भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ये ऑडियो अलग हो गया। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो पर अभी ऑडियो नहीं है, मेरा ऑडियो नीचे आ चुका है। अगर मैं वीडियो डिलीट कर देता हूँ तो ये ऑडियो भी चला जाएगा क्योंकि इसके साथ ही है। अगर इस ऑडियो को आपको दूसरे फाइल या किसी चीज़ में आपको आप कहीं सिनेरियो दिखा रहे हैं तो आप बात कर रहे हैं तो यहाँ पर उस ऑडियो को हम ऐड भी कर सकते हैं। तो उसको ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल से आप मीडिया फाइल पर जाना है और कोई भी आप लेयर या वीडियो या मैं एक यहाँ पे इमेज ले लेता हूँ। ये एक इमेज था, कलरफुल इमेज, और इसमें मैं इस ऑडियो को लाने के लिए आप यहाँ पर ड्रैग कर दीजिए तो ये पूरा इसमें आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको कहीं भी उस ऑडियो को आप एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको ऑडियो कहीं पर नहीं चाहिए, आपको यहाँ पर कहीं पर नहीं चाहिए तो ऑडियो को उसी तरह आप कट कीजिए जैसे कि मैंने बताया था। और यहाँ पर देखिए कैंची का निशान है ट्रिम, तो यहाँ पे आप जो भी है सिंपल है जैसे कि मैं बताया था उसी तरह आपको अगर बीच में कट करना है, आपको समझ में नहीं आ रहा है तो थर्ड वाला ऑप्शन पे आप आ, क्लिक कर दीजिए तो ये अलग-अलग हो जाएगा। अभी आप इस इन दोनों में से किस चीज़ किस पार्ट को रखना है, किस पार्ट को नहीं रखना है। अगर आप और भी कट करना चाहते हैं तो कट कहीं पर भी कर सकते हैं। अगर हमें बीच वाला पार्ट में नहीं चाहिए तो हम इसको डिलीट कर देंगे। डिलीट का बटन यहाँ पर है।
तो फाइल मैंने डिलीट कर दिया दोस्तों। अब हम इस चीज़ को हटा देते हैं। आपको समझ में आ गया होगा ऑडियो कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं और कैसे ऐड करते हैं। ये हमारा पहला वीडियो था, तो इस वीडियो में क्लिक करके हम आ, आज हम सेकंड नंबर पे जो क्लिप ग्राफिक्स है इस पर बात करेंगे। और क्लिप ग्राफिक्स पर देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर नन है, यानी कि कोई भी ग्राफिक आपने ऐड नहीं किया। यहाँ पर पावरफुल है जो कि हम आ, कोई बैनर वगैरह लगा, लगा सकते हैं, जैसे ऑन स्टेज एंडिंग है, ऑन स्टेज मिड है और ऑन स्टेज ओपनिंग है। आपको इस वीडियो को ऑन स्टेज मतलब स्टेज में दिखाना है और आपका जो पर्दा खींच रहा है और ओपनिंग हो रहा है, तो आपको इसको जो फोर्थ वाला ऑप्शन है यहाँ पर टिक कर दीजिए और टेक्स्ट लिख सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी आप लिख सकते हैं, जैसे कि मेरा चैनल है tech and travels, तो ट्रैक एंड Travels लिख दिया मैंने। मेरा चैनल का एक बैनर के साथ में मेरा नाम भी आएगा इस तरीके से। देखिए आप देख सकते हैं, इसको यहाँ पर मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। पूरा चीज़ मैं बारीकी से बता रहा हूँ दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। अगर आपने कुछ भी मिस कर दिया तो आपको पूरा समझ में नहीं आएगा। अगर इस ओपनिंग को आप पूरा नहीं लगाना चाहते हैं और इस बैनर को आप पूरा नहीं लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से डायरेक्ट वहाँ पे पीछे जाके आप इसको थोड़ा सा आपके फिंगर के मदद से आप यहाँ पर ला सकते हैं। जैसे कि आप आगे लेके जाएंगे वहाँ से आपका हट जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर से दिखा देता हूँ आपको, यहाँ से मैं प्ले कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर प्ले हो रहा है और वहाँ से आपका जो बैनर था वो हट गया है। अब हम बात करते हैं दूसरे वाले नंबर पे। जैसे कि मैं जाता हूँ और आगे और क्लिप ग्राफिक्स का हम इसी तरीके से हम ऐड कर सकते हैं। अगर कुछ भी चीज़ चाहिए आपको यहाँ पर से, कोई भी आपको ग्राफिक्स लगाना है, डिज़ाइन करना है, तो यहाँ पर इस मदद ग्राफिक के मदद पे आप कर सकते हैं। हम आप फ़िलहाल नन कर देते हैं क्योंकि मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। बेसिक टाइटल और इफेक्ट, हम इस पर बात करेंगे। बेसिक टाइटल और इफेक्ट क्या है, आप इसमें कुछ भी आपका वीडियो चल रहा है और आप यहाँ पे कुछ देना चाहते हैं, आपको कुछ सेंटर में या टॉप में कुछ अक्षर लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप न्यूज़ चैनल चला रहे हैं, यहाँ पे आ, कुछ आप देख सकते हैं, इस तरीके से आएगा। और टेक्स्ट में कलर लगाने के लिए मैं यहाँ पे टेक Travels लिख चुका था तो ये आ चुका है। अगर आपका नहीं आ रहा है तो आप लिख दीजिए कुछ भी, आपको नमस्कार लिखना है या welcome लिखना है तो आपको कलर में आपको रेड आएगा। देखिए रेड कलर में आएगा। अगर यहाँ पर इसको सेंटर में रखना है या बॉटम में रखना है, टॉप में रखना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा। देखिए सेंटर में हम रख सकते हैं और बिल्कुल छोटे तरीके से आएगा। देखिए साइड में रख सकते हैं, तो इस तरीके से आपको आएगा। और स्लाइड अक्रॉस यानी कि आपका दो लाइन होके जाएगा। देखिए यहाँ पर आ, मैं सेकंड लाइन लिख देता हूँ welcome.
तो मैंने वेलकम लिख दिया, tech and travels भी आ गया और वेलकम भी आ गया। अब tech and travels को मुझे कलरफुल बनाना है, जैसे कि मेरा कलर ब्लू है उसमें लिखा हुआ, तो मैं ब्लू कर देता हूँ। और जो ये वेलकम है, वेलकम को आप कलर में टिक करके आप यहाँ पे थोड़ा ग्रीन टाइप का देख सकते हैं। देखिए कलर का बहुत कॉम्बिनेशन आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि जैसे कि मेरा बैकग्राउंड ग्रीन है और मेरा शर्ट जो है, टी शर्ट जो है वाइट है, तो उसमें कलर कॉम्बिनेशन आपको ध्यान रखना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कहाँ पर तक कहाँ पर रखना है आपको इस टेक्स्ट को, तो आप इसी तरीके से आप थोड़ा कर्सर को इधर उधर कर दीजिए तो आपको सामने वहाँ पर चला जाएगा, नहीं तो ये बने रहेगा वहाँ पर ही। देखिए यहाँ से हट गया है। तो शायद आपको ये सेटिंग्स समझ में आ गया दोस्तों क्लिप ग्राफिक्स के बारे में। आपको इस तरीके से रखना है। आप एक बार यहाँ पे जाएंगे तो सारा चीज़ आप एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक एक चीज़ बताने में मुझे थोड़ा वीडियो लंबा होगा और टाइम बहुत मायने रखता है दोस्तों। तो स्पीड कंट्रोल, आप अगर स्लो बोल रहे हैं, आप अगर स्लो बोल रहे हैं, ये सेकंड वाला ऑप्शन है स्पीड कंट्रोल। तो स्पीड कंट्रोल पे आप अगर स्लो बोल रहे हैं, आपको वीडियो को स्लो मोशन और करना है या स्पीड करना है, तो आप लेफ़्ट साइड में इसको लेके जाएंगे। ये दोनों कर्सर को अगर लेफ़्ट साइड में लेके जाएंगे तो आपका वीडियो बहुत ही स्लो होगा। आपको स्लो मोशन में करके दिखा देता हूँ। ये देखिए स्लो हो गया। अब इसी चीज़ को हम फास्ट करेंगे, तो अगर आपको फास्ट करना है तो यहाँ पर से आप इस बटन को आप आगे कर दीजिएगा, मेरा स्लो जो मोशन था वो फास्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं, फटाफट एक बार मैं दिखा देता हूँ। देखिए अगर आप कभी भी वीडियो में बोलने के लिए आपका आवाज़ थोड़ा स्लो आप बोल रहे हैं तो इसमें आपको स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा दोस्तों ताकि आपका स्पीड बढ़ जाएगा। तो मैं इसको नॉर्मल रहने देता हूँ अभी फ़िलहाल। तो जैसे कि मेरा वन पे था तो आ, मैं इसको नॉर्मल रहने देता हूँ मेरा वीडियो। और हम बात करेंगे अभी रोटेट, अभी जो क्लिप ग्राफिक है ये मैं एक बार हटा देता हूँ, नहीं तो मेरा आ रहा है। तो इसमें आप जाके नन कर सकते हैं जो भी नहीं चाहिए। तो ये क्लिप ग्राफिक हटा देता हूँ। हटाने के बाद आपको देखिए, जिस देखिए मैं किस तरीके से हटा रहा हूँ वो भी आप ध्यान दीजिएगा। और स्पीड कंट्रोल तो मैंने बता ही दिया। और उसके बाद आएंगे हम रोटेट और मिररिंग पे। ये रोटेट करना यानी कि वीडियो को घुमाना, सिंपल सा फंडा है। आपको कभी भी यहाँ पे आएंगे तो आप इस वीडियो को घुमा सकते हैं किस तरीके से आपको चाहिए। और अगर आप कोई भी वीडियो ऐड कर रहे हैं तो इस किधर से घुमाना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरीके से आप घुमा सकते हैं आपके वीडियो को। और कलर फिल्टर, कलर फिल्टर कोई कोई चीज़ क्या होता है, कभी कभी निगेटिव दिखाना होता है आपको तो निगेटिव हो जाएगा। और बहुत ही रेड कलरफुल दिखाना है, जैसे आग लग रहा है तो पूरा रेडिश करना है, तो उस तरीके से आप यहाँ पे इस वीडियो को ऐड कर सकते हैं। और नॉर्मल रखना है तो आप पहले वाला टिक कर दीजिए, आपका फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगा। तो आप देख चुके होंगे दोस्तों कलर फिल्टर क्या है और कैसे करना है। अभी कलर एडजस्टमेंट पे बात करेंगे दोस्तों। कलर एडजस्टमेंट क्या है, आप इसको जो वीडियो है उसका कलर ब्राइट या आप डार्क कर सकते हैं इसके ज़रिए, और इसमें थोड़ा सा आपको शार्पनेस देखने को मिल जाएगा। और ये हो गया आपका लाइट को जो कलरफुल है उसको बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा मेरा रेडिश हो गया है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप थोड़ा इसको एडजस्ट कर सकते हैं दोस्तों। ये kinemaster बहुत ही काफ़ी मददगार एप्लीकेशन है। अगर आप न्यू यूट्यूबर है और पुराने भी अगर यूट्यूबर है तो आप ज़रूर जानते होंगे पुराने यूट्यूबर में तो। तो उसके बाद में अगर हम आएंगे वॉल्यूम एनवेलप क्या है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण टूल्स है और इसकी मदद से आप आपका आवाज़ को थोड़ा सा हाई कर सकते हैं। आप जैसे वीडियो का आप बीच में लाइन दिख रहा है, इस लाइन यानी ये वॉल्यूम का लाइन है। अभी आपका देखिए हम अगर वॉल्यूम एनवेलप में जाएंगे तो अब ये आपका हंड्रेड परसेंट है। अगर आपको कहीं भी वॉल्यूम हाई करना है यानी कि बढ़ाना है तो आप यहाँ से इसको हाई कर सकते हैं, और आपको कहीं पर आपको कम करना है तो आप यहाँ से कम कर सकते हैं। देखिए यहाँ से मेरा वॉल्यूम हट जाएगा, हम मैं बोलता रहूँगा लेकिन हट जाएगा। देखिए कभी-कभी कैसा होता है, आप कुछ चीज़ दिखा रहे हैं तो यहाँ पर से आपको वॉल्यूम हटाना होता है, तो आप क्या करेंगे उस वॉल्यूम को आप कम कर दीजिए और यहाँ से आपका फिर वॉल्यूम आपका शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से आप वॉल्यूम को आ, कम और ज़्यादा कर सकते हैं, आपका वॉल्यूम को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम हंड्रेड परसेंट पे रख देते हैं। अगर इसको सही करने के लिए इसको सही करने के लिए आपको वही रेड बटन पे लेके जाना होगा जहाँ पर से आपने खींचा था, और हम इसको एक बार सही कर देते हैं। एक मिनट दोस्तों, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, वॉल्यूम एनवेलप पे जाएंगे तो आपको पूरा पहले का जैसा ही आएगा। तो यहाँ पर से हम इसको ठीक सेंटर में रख के इसको खींच देते हैं, और जहाँ पर भी मैंने इसको डाउन किया था उसको मिडिल में रख देंगे ताकि मेरा हंड्रेड परसेंट हो जाए। तो इस तरीके से आप इस वॉल्यूम को आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने वीडियो पे। तो अभी हम जाएंगे ऑडियो फिल्टर पे। ऑडियो फिल्टर क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप लैंग्वेज बदल सकते हैं, जैसे कि आपका जो आवाज़ है वो अलग-अलग हो जाएगा। जैसे वॉइस चेंजर है, चिंपू का अलग-अलग आवाज़ आएगा, वॉइस चेंजर रोबोट रोबोट की तरह बात करेगा, और वॉइस चेंजर डीप यानी कि आप कुछ आवाज़ डीपली बोलना चाहते हैं तो इसी तरह डीपली हो जाएगा इसमें आवाज़। तो ये जो सेटिंग है आपने देख लिया होगा। और लास्ट में दोस्तों ये विग्नेट, विग्नेट क्या है दोस्तों, इसमें आपको जो वीडियो है इसमें आपको बाउंड्री में जो सर्कल जैसा दिखेगा, जैसे डार्क आ जाएगा साइड में, आपका जो फेस है वो थोड़ा क्लियर रहेगा और आपको ये एडजस्ट करने को मिल जाएगा। तो कैसे कैसे करना है।
तो दोस्तों ये था आज का टिप और आज आपने ये सारा चीज़ जान चुके होंगे। अगर इसमें कोई शंका या आपको डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और कमेंट करने के साथ ही आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।